अलो गाइस कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे स्वास्थ होंगे तो भाई साहब हम जा रहा है ड्यूटी सुवए का दस बजने वाला है और मेरा पुड़िया तो दूसरा जगह गया है लेकिन उसके बहन को लेके जाना है कहीं तो चलिए चलते हैं और आपको दिखाते हैं तो भाई में जा रहा है उसके पास और यह सलवर रोड पे इसारा खालिद बिन मुहम्मद नाम है इसका और इसके बगल में रिताक मोल है इधर राइट साइड में इधर ही खड़ा यह इसारा से लेप्ट लेगा उसके बाद जाएगा उसके घर पे गाइस तो में यह जा रहा है अब उसी दरा का ब्रीज है यह राइट लेप साइड में और यह रोड पे मैधर रोड है यह और बाई साहाब बहुत ज्यादा हावा चल रहा है देख सकते हो गुबार हावा बहुत ही ज्यादा तेज है यह आके जो है मैधर इसारा है उसके बाद उसके घर जाने के लिए 10-15 मिनट लगेगा भाईया तो मैं इसारा मैधर पर अभी ख़ड़ा हुआ हूँ और यह हमको सीधा जाना है इधर से उसका घर आएगा सीधा जाके लेप्ट लेने के बाद और यह सामने जो है मैधर होस्पीटल है सीगनल के जैस्ट साइड में ही गाइश तो हमको इसके घर पर आके दस मिनट हो गया और इधर ही मैं उसका वेट कर रहा है अभी तक नहीं आई है और देखो आने के बाद कहां जाती है उसके घर से मैं लेके अबु हामुर में जाय का नाम है उधर आ गया हूँ इधर बच्चा लोग का हस्पीचल है साइद उसका एक बच्चा है वो तैवान है इधर ही आया है दवा कराने और उसका मैं गेट के बाहर बैट के बेट कर रहा है अब देखो कब तक निकलता है फ फाइनली तीन घंटा उसका ड्यूटी करने के बाद मैं रूम पे जा रहा हूँ और यह देखो बाई साब कितना धोल ओड रहा है कि देख सकते हो और हावा आज भी बहुत तेज है कल भी बहुत तेज आवा था देख सकते हो बाई साब किप च्वान कचते हैं रोड पर बूरा दोले ही उड़ रहा है और यह इधर देखो कि ए वाट अभी जल्दी बनाया है अभी देखो इसका प्याड जो है अभी लंबा नहीं हुआ है चोटा-चोटा अभी पोधा है चोटा चोटा यह रोड अभी निया बनाया है मुश्किल से छे-साथ महीना हुआ होगा चालू होके